हेलो दोस्तों, मैं LALITA DAHIYA, स्वागत है आपका StudyIQ IAS Hindi channel पे। और हम पढ़ रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंध, जो हम क्रमबद्ध तरीके से केवल पढ़ नहीं रहे हैं बल्कि समझने का प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि जब तक समझोगे नहीं तब तक कोई भी विषय आपका नहीं होगा। इसलिए किसी भी विषय को यदि बेहतर करना है, यदि mains में अच्छा करना है, सिलेक्शन लेना है, तो सबसे पहला आधार होता है कि हम उस विषय के ऊपर अपनी समझ बनाएं। और मेरा प्रयास ये है कि मैं आप लोगों को सोचना सिखाऊं, कैसे सोचना है, कैसे सारे जो बातें हैं इधर उधर जो भी हमने पढ़ा उनको कैसे जब अप्लाई करने की बात आए उनको कैसे अप्लाई करना है, है ना। ये कला आपके अंदर विकसित करनी है और ये समय के साथ साथ आएगी, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, StudyIQ IAS Hindi का जो बैच है ये लगभग फुल हो चुका है, लिमिटेड सीट बची है। अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप 23 फरवरी तक सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। 23 फरवरी को ये बैच क्लोज हो जाएगा। यदि आप इस बैच से जुड़ के एक निश्चित समय सीमा में अपनी प्रिपरेशन को जारी रखना चाहते हैं, सही मार्गदर्शन में तैयारी करना चाहते हैं, अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करना चाहते हैं, तो आप इस बैच से जुड़े। इस बैच से जुड़िएगा कैसे? तो StudyIQ की ऐप या StudyIQ की वेबसाइट पे जाके आप इस बैच में एनरोल करा सकते हैं, इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया होगा, उस लिंक पे जाके भी जब आप क्लिक करेंगे तो आप वहां से कोर्स से जुड़ सकते हैं। ध्यान रखिएगा, जब आप इस कोर्स को परचेज करेंगे तो यदि आप L D L I V E L D live का प्रयोग करेंगे तो आपको ये कोर्स मात्र 18,999 में मिल जाएगा। 18,999 में मतलब क्या मिलेगा, यानी पीटी, mains और आपका जितना भी करंट अफेयर्स है, सी सेट इसके साथ बिल्कुल मिलेगा आपको, और साथ ही निबंध जो कि mains का पार्ट है। फाउंडेशन कोर्स है तो आपका पूरा का पूरा syllabus इसमें कंप्लीट होगा। तो फटाफट जुड़िए 23 फरवरी तक इस बैच में, ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं आप पीडीएफ कहां से लेंगे, तो पीडीएफ के लिए आपको मेरे टेलीग्राम चैनल या हमारे टेलीग्राम चैनल LALITA DAHIYA academy से जुड़ना पड़ेगा। इस टेलीग्राम चैनल पे आपको हर क्लास की पीडीएफ मिलती रहेगी। इसके अलावा LALITA DAHIYA academy Instagram और LALITA DAHIYA academy Facebook page से भी आप जुड़ सकते हैं। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलती रहेगी। दोस्तों हम पढ़ रहे थे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के निर्धारक तत्व, जिसमें हम आंतरिक तत्व कंप्लीट कर चुके थे और बाह्य तंत्रों में हमने एंट्री मार के हम 1990 क्रॉस कर चुके हैं, सारे घटनाक्रमों को अच्छे से समझते हुए और ये समझते हुए कि किस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम भारत की विदेश नीति को परिवर्तित करते रहे हैं समय दर समय। अलग अलग हमारी Foreign Policy की दशा और दिशा रही और उस दशा और दिशा में अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का कितना बड़ा रोल रहा, ये हमने इस पूरे यानी 1947 से लेके 1990 या यूं कहें हम उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद हमारी फॉरेन पॉलिसी बेसिकली क्या थी, इक्यानवे से पिचानवे के आसपास तक हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपको यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। फिर भी यदि आपको कुछ दिक्कत है, कुछ प्रॉब्लम है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में आप अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। देखो दोस्तों, हम हमने यहाँ तक कर लिया था, है ना। आपको कल की क्लास में याद होगा कि किस तरीके से राजीव गांधी के बाद जब उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्नीस सौ इक्यानवे में बेसिकली हम आ गए थे कि उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सोवियत संघ का विखंडन होता है, एक ध्रुवीय विश्व स्थापित हो जाता है, अर्थव्यवस्था हमें भा, भारत को अपने आर्थिक सुधारों की दिशा तय करनी पड़ती है, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे के खाड़ी युद्ध और भारत का भुगतान संकट अपने आप में एक बड़ी समस्या बन चुका था। हम सुधार करते हैं अपनी आर्थिक नीति में, हम पूर्व की ओर देशों पूर्व की ओर देखो की नीति को लागू करने का प्रयास करते हैं, हम इजराइल के साथ अपने संबंधों को बेहतर करने का प्रयास करते हैं, हम चाइना के साथ अपने संबंधों को बेहतर करने का प्रयास करते हैं। इस दौर में हम कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर यानी विश्वास बहाली जो उपाय हैं उनके माध्यम से चाइना के साथ अपने संबंधों को प्रगाढ़ करने का प्रयास करते हैं। इसके साथ ही याद रखिएगा, पड़ोसी प्रथम की जो नीति है वो हमारे केंद्र में आ जाती है इस दौरान। और यहाँ पे मैंने पिछली क्लास में यहाँ से छोड़ा था कि उन्नीस सौ छियानवे में ना गुजराल एक सिद्धांत देते हैं। ये सिद्धांत कुछ नहीं है, गुजराल सिद्धांत का मतलब ही है कि हम अपने पड़ोसी राष्ट्रों के साथ अपने संबंधों को कैसे मजबूत बनाएं, ठीक है। तो इस गुजराल सिद्धांत के पांच प्रमुख सिद्धांत ध्यान रखिएगा। उन्नीस सौ छियानवे में ये विदेश मंत्री थे इंद्र कुमार गुजराल, इन्होंने ये कहा कि पड़ोसियों और विशिष्ट तौर पे जो गरीब पड़ोसी राष्ट्र हैं, जैसे आप देखोगे बांग्लादेश है, भूटान, मालदीव, नेपाल, श्रीलंका, ऐसे देशों से भारत को पारस्परिकता की मांग नहीं करनी चाहिए। पारस्परिकता का मतलब क्या है? आप हमारे लिए कुछ करोगे तो हम आपके लिए कुछ करेंगे, बिना बात हम आपके लिए कुछ नहीं करेंगे। लेकिन गुजराल सिद्धांत में यह कहा गया कि जो हमारे पड़ोसी देश हैं, हमें अपनी पड़ोसी प्रथम नीति के तहत पारस्परिकता की मांग नहीं करनी है कि जब वो राष्ट्र हमारे लिए कुछ करे हम तभी उनके लिए कुछ करेंगे, ठीक है। इन्होंने अपने सिद्धांत में ये कहा कि हमें वो सब उनको देना चाहिए जो कुछ भारत विश्वास के साथ दे सकता है, यानी भारत को इन राष्ट्रों के साथ जो हमारे पड़ोसी राष्ट्र हैं वो सब करना चाहिए जो भारत कर सकता है या जिसकी इन राज्यों को जरूरत है, इन देशों को जरूरत है और भारत वो कर सकता है, वो करना चाहिए। पारस्परिकता का पालन कम से कम हम विश्व के अन्य देशों के साथ तो करते ही हैं पारस्परिकता का पालन। जो लेता है भाई लेन देन है, आप हमारे लिए कुछ करोगे तो हम आपके लिए कुछ करेंगे, लेकिन कम से कम पड़ोसी राष्ट्रों के संदर्भ में इस पारस्परिकता के पालन की कोई जरूरत नहीं है।
ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा कोई भी दक्षिण एशियाई राष्ट्र किसी अन्य राष्ट्र के हित के विरुद्ध अपने क्षेत्र का उपयोग करने की अनुमति नहीं देगा। खासकर दक्षिण एशिया के मजबूती पे बात हो रही थी। दक्षिण एशिया के जितने भी राष्ट्र हैं, ये कहा गया इस सिद्धांत में, कोई राष्ट्र दक्षिण एशिया के किसी अन्य राष्ट्र के खिलाफ युद्ध में, हिंसा में, आक्रमण में अपने क्षेत्र का उपयोग नहीं होने देगा। यानी कहीं ना कहीं क्षेत्रीय अखंडता की बात की जा रही थी गुजराल सिद्धांत में। और क्या कहेंगे, वही पंचशील के सिद्धांत है कि भाई कोई भी राष्ट्र आंतरिक मामलों में एक दूसरे के हस्तक्षेप नहीं करेगा, प्रत्येक राष्ट्र एक दूसरे की संप्रभुता का सम्मान करेगा, क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करेगा और संप्रभुता का सम्मान करेगा। साथ ही जितने भी दक्षिण एशिया के राष्ट्र हैं, शांतिपूर्ण द्विपक्षीय वार्ता के माध्यम से अपने विवादों को सुलझाने का प्रयास करना चाहिए। ये गुजराल सिद्धांत दक्षिण एशिया के एकीकरण का आधार बनने का एक बड़ा माध्यम थे, क्योंकि कहीं ना कहीं दक्षिण एशिया राष्ट्रों की क्षेत्रीय अखंडता पे ध्यान दिया गया, दक्षिण एशिया राष्ट्रों के विकास पे ध्यान दिया गया और ये कहा गया कि भाई संप्रभुता का सम्मान करेंगे, क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करेंगे, आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। जो भी विवादित मुद्दे हैं दो देशों के मध्य, तो उन विवादित मुद्दों मुद्दों को वार्ता के माध्यम से सॉर्ट आउट या समाधान करने का प्रयास करेंगे। और साथ ही जो पहला पॉइंट था कि भारत अपने आप में एक मजबूत राष्ट्र है, आर्थिक व्यवस्था भारत की बेहतर है और एक उभरती हुई अर्थव्यवस्था है। ऐसे में भारत कम से कम दक्षिण एशियाई राष्ट्रों के कुछ राष्ट्रों के साथ पारस्परिकता के आधार पर ना ही चले तो बेहतर है। जो उन राष्ट्रों को जरूरत है और जो हम कर सकते हैं, हमें एक तरफा भी करना चाहिए यदि हमें अपने प्रभाव में वृद्धि करनी है। ठीक है, तो ये था गुजराल सिद्धांत, ध्यान रखिएगा ये इस समय निर्मित हो रहे थे। और क्या हो रहा था, 1990 के दशक की बात कर रही हूं मैं। सबसे मेजर हुआ यहाँ पे मई उन्नीस सौ अठानवे में पोखरण में पांच एक के बाद एक परमाणु परीक्षण किए गए और पूरी तरीके से भारत ने अपने आप को परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्र घोषित कर दिया। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी और यहाँ पे ये भारत के लिए एक, हम ये कह सकते हैं, एक बहुत सुखद पल था। अपने आप को परमाणु राष्ट्र संपन्न के तौर पे हमने घोषित कर दिया, जो कि जरूरी था। अंतरराष्ट्रीय वातावरण देखिए ना, एक तरफ पाकिस्तान परमाणु हथियार संपन्न बन के बैठा है, एक तरफ चाइना परमाणु हथियार संपन्न है। ऐसे में यदि हम परमाणु हथियार संपन्न नहीं होते तो कहीं ना कहीं हम उतने प्रभाव के साथ अपनी बातों को अंतरराष्ट्रीय पटल पे नहीं रख सकते थे। हमें भी परमाणु संपन्न, शक्ति संपन्न बनना था, यदि हमें शक्ति संतुलन स्थापित करना था तो, है ना। ध्यान रखिएगा, परमाणु राष्ट्र घोषित कर दिया उन्नीस सौ अट्ठानवे में। ये घटनाक्रम भी हो रहा था यहाँ पे, और कहीं ना कहीं इस घटनाक्रम के पीछे अंतरराष्ट्रीय वातावरण का भी प्रभाव था। हमारे पड़ोसी परमाणु संपन्न बन के बैठे हैं तो हमें भी परमाणु संपन्न बनना पड़ेगा। बात समझ में आई? इसके अलावा संयुक्त राज्य अमेरिका, और अब जब भारत ने परमाणु परीक्षण किया ना तो विश्व तिलमिला गया। विशेषकर संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे राष्ट्र हैं, इन्होंने प्रतिबंध लगा दिए भारत, विभिन्न प्रकार के प्रतिबंध लगाए और अन्य बड़ी शक्तियों ने भी प्रतिबंध लगाए, और वास्तविक रूप से परमाणु शक्ति के रूप में, हालांकि बाद में फिर परमाणु शक्ति के रूप में मान्यता मिल गई भारत को, वो एक अलग बात है, लेकिन प्रतिबंध लगा दिए थे। मैंने आपको पिछली क्लासेस में बताया होगा, देखो सारी चीजें वहीं आ रही हैं, घूम फिर के आ रही है ना। आपको बताया था ठीक है प्रतिबंध लगा दो, लेकिन ज्यादा समय तक आप प्रतिबंध लगा नहीं पाओगे। क्यों? क्योंकि भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र था, बड़ी जनसंख्या है, बड़ा मार्केट है, बड़ा बाजार है। तो ऐसे में यदि आपको अपने माल की खपत करनी है तो आपको भारत की तो जरूरत पड़ेगी। और भारत का प्रभाव अभी तक बड़ा बड़े स्तर पे कायम हो चुका था। अलग-अलग घटनाओं में, जैसे ऑपरेशन कैक्टस से लेके अन्य जो भारत काम कर रहा था या यूएन के जो पीस मिशन है उनमें बड़े स्तर पे भारत अपनी भूमिका निभा रहा था, तो भारत का एक प्रभाव था। ज्यादा दिन तक आप प्रतिबंध नहीं लगा सकते। और यहाँ पे एक बहुत वाइज, हम कह सकते हैं दूरदर्शी निर्णय लिया गया हमारे नेतृत्व द्वारा परमाणु परीक्षण के माध्यम से। तो परमाणु परीक्षण हो गया जी, बहुत बढ़िया बात है। यहाँ पे प्रतिबंध लगा दिए, कोई मायने नहीं रखते थे। हाँ, उस समय थोड़ा लगा कि थोड़ा सा प्रभाव पड़ा, लेकिन समय के साथ साथ वो अपने आप छट गए। और 2005 अभी आ रही हूं उस पर क्या होता है उसके बाद। अब हम आते हैं एक नए युग में, यानी हमने 1990 से लेके लगभग उन्नीस सौ अट्ठानवे तक का घटनाक्रम पढ़ लिया। निन्यानवे आएंगे अभी हम, कारगिल वगैरह होगा उसमें आएंगे। तो मोटे तौर पे इतने घटनाक्रम में कुल मिला के पांच छह बातें हमें ध्यान रखनी है। आर्थिक सुधार हो रहे हैं, भारतीय आर्थिक नीतियों को बड़े स्तर पे परिवर्तित कर रहा है, हम चाइना के साथ अपने संबंधों को बेहतर बनाने का प्रयास कर रहे हैं, हम इजराइल के साथ संबंधों को बेहतर बनाने का प्रयास कर रहे हैं, पूर्व की ओर देखो की नीति हम लेके आए हैं, है ना। हम कहीं ना कहीं गुजराल सिद्धांत के माध्यम से पड़ोसी राष्ट्रों के प्रति अपनी नीति में परिवर्तन बड़े स्तर पे करते हैं और पड़ोसी प्रथम नीति को अपनी विदेश नीति का मुख्य बिंदु बनाते हैं, उसके लिए भरसक प्रयास भी करते हैं। उसके बाद परमाणु परीक्षण करते हैं और स्वयं को परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्र घोषित कर देते हैं और साथ ही हमारे ऊपर बड़े स्तर पे प्रतिबंध लग जाते हैं। इस फेज में हमने मोटे तौर पे यही पढ़ा, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं आई होगी। हम अब एक नए युग की तरफ जाएंगे। वो युग कौन सा था, इसे बोलते हैं बिगनिंग ऑफ न्यू ईरा। यहां पे आप देखोगे संयुक्त राज्य अमेरिका, इसे हमने संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ संबंधों का एक नया युग भी बोल सकते हैं। इस समय तक आते आते पाकिस्तान और चाइना अपने आप में ज्यादा करीब आ गए। ऐसे में यूएसए कुछ हद तक तो 2012 तक यूएसए बड़े स्तर पे फंडिंग करता रहा है पाकिस्तान में, 2012 के बाद से वो फंडिंग बंद हुई है, लेकिन मूलतः अमेरिका को भी भारत की जरूरत थी क्योंकि चीन का प्रभाव क्षेत्र बढ़ने की आशंकाएं शुरू हो गई, चाहे वो हिंद महासागर वाला एरिया है, चाहे वो दक्षिण चीन सागर वाला मुद्दा है, है ना। तो ऐसे में अमेरिका को भारत की जरूरत थी। साथ ही भारत एक बहुत बड़ा व्यापार था। इसके अलावा भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र था और विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र होने के साथ साथ भारत की जो विदेश नीति थी, विदेश नीति के जो सिद्धांत थे वो वसुधैव कुटुंबकम के आधार पर निर्मित थे। भारत ने कभी भी पहले आक्रमण करने की नीतियों को नहीं अपनाया। हमेशा भारत ने आक्रमण का या युद्ध का विरोध किया है, प्रत्युत्तर दिया है, पहले आक्रमण नहीं किया। तो ऐसे में भारत की साख बढ़ रही थी, अमेरिका को हमारी जरूरत पड़ रही थी। अमेरिका ने प्रतिबंध तो लगा दिया उन्नीस सौ अट्ठानवे में, लेकिन ये प्रतिबंध अमेरिका भी संभाल नहीं पा रहा था। ऐसे में ये जो ईरा होगा, लगभग हम देखते हैं 2000 के बाद ये बहुत सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ेगा अमेरिका के साथ। सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं कि एक वार्ता होती है, इतना याद नहीं रखना कि किस किस के बीच में, देखो पढ़ने से ज्यादा जरूरी होता है क्या छोड़ना है, ये कभी नहीं याद करना। आप कभी रटने लगो विदेशी मामलों के उप सचिव थे स्ट्रोब टालबोट और भारत के विदेश मंत्री थे जसवंत सिंह, नहीं याद करना है, बस इतना याद रखना है वार्ताएं शुरू हुई और इनके भारत और अमेरिका के बीच द्विपक्षीय वार्ता हुई। इस द्विपक्षीय वार्ता के बाद सोचो उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्रतिबंध लगा रहा है अमेरिका, लेकिन 2000 में अमेरिका के राष्ट्रपति बिल क्लिंटन भारत की यात्रा पे आते हैं। क्या ये अपने आप में एक बहुत बड़ा चेंज नहीं दिख रहा है आपको? जो राष्ट्र दो साल पहले भारत पे प्रतिबंध लगा रहा है वो राष्ट्र आज भारत की यात्रा पे आ रहा है। और फिर मैंने बताया अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में यात्रा के बहुत बड़े निहितार्थ होते हैं।
ठीक है, 2000 में यात्रा हुई। हालांकि ये यात्रा बहुत ज्यादा सफल नहीं हो पाई, क्योंकि यहां पे अमेरिका ने कहा था कि भाई आप एनपीटी पे साइन कीजिए, तो भारत ने एनपीटी पे साइन करने से पहले भी मना कर दिया था और इस समय भी मना कर दिया, और साफ-साफ कहा चूंकि एनपीटी भेदभावपूर्ण है इसलिए हम एनपीटी पे हस्ताक्षर नहीं करेंगे। इस वार्ता के बहुत बड़े आधार पे प्रतिफल नहीं निकला था, बहुत सकारात्मक प्रतिफल नहीं निकला था, लेकिन फिर भी एक शुरुआत तो हुई। और इसी की परिणति, इन्हीं दोनों देशों के बीच संबंधों की परिणति हमको 2005 में दिखती है, जब भारत और अमेरिका के बीच में सिविल न्यूक्लियर डील होती है। सिविल न्यूक्लियर डील हुई दोनों देशों के बीच में। भारत को एक परमाणु शक्ति के साथ-साथ परमाणु अप्रसार पर एक जिम्मेदार देश के रूप में मान्यता दी गई। भाई आप किसी देश के साथ परमाणु अप ये संधि कर रहे हो, सिविल न्यूक्लियर डील कर रहे हो, तो ऐसे में एक ऐसे राष्ट्र के साथ जिसने एनपीटी पे हस्ताक्षर भी नहीं किए हुए, ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी भारत के लिए। अचानक से भारत का प्रभाव क्षेत्र बढ़ेगा और अमेरिका से जो 2005 में संधि की शुरू हुई, शुरुआत हुई, 2008 में ये संधि फाइनलाइज हो गई थी। उसके बाद एक के बाद एक कई राष्ट्रों ने भारत के साथ अलग-अलग परमाणु संधियां की, जिसमें फ्रांस है, मंगोलिया है, ऑस्ट्रेलिया है, इसी तरीके से अलग-अलग देशों ने भारत के साथ ये संधियां की। तो अमेरिका के साथ हमारे संबंध इस दौर में सुधर रहे हैं। इसके साथ यदि हम देखें, लेकिन एक बड़ा ये एम एम ई सी आर ना आप लोगों को ये मैं सारी इकट्ठा बताऊंगी, बहुपक्षीय निर्यात नियंत्रण व्यवस्था एक जगह पढ़ाऊंगी, जहां मैं वासेनार, ऑस्ट्रेलियन समूह, एम सी आर, तो वहां पे हम पढ़ेंगे। ये संधियां होती हैं बेसिकली, ये मिसाइल की जो निर्यात को नियंत्रित करने का काम करती है ये इस प्रकार की संधियां, तो अभी उसको छोड़ दो, वो इकट्ठा पढ़ेंगे हम। यहाँ पे आओ, लेकिन 1999 में भारत को एक संकट का सामना करना पड़ा, और वो संकट जो हमेशा से हमारे लिए सर पे बैठा है हमारे, है ना, सबको पता है, पाकिस्तान। तो पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर के कारगिल क्षेत्र में घुसपैठ करना शुरू कर दिया। कारगिल क्षेत्र में घुसपैठ के परिणाम स्वरूप पहली बार 1999 में, अब कहोगे मैम इससे पहले भी तो लड़े थे, भाई उससे पहले लड़े थे, लेकिन 1999 में दोनों राष्ट्र परमाणु शक्ति संपन्न हैं। पहली बार परमाणु शक्ति संपन्न दो राष्ट्रों के बीच युद्ध हुआ 1999 में, मतलब 1999 में चौथा युद्ध था भारत और पाकिस्तान के बीच में। अब ऐसे में ये इससे पहले आऊं, जब ये युद्ध हुआ ना, तो इस युद्ध की बड़े स्तर पे आलोचना हुई विश्व जगत में, अमेरिका से लेके फ्रांस, इंग्लैंड, जो भी बड़े राष्ट्र थे सबने आलोचना की थी इस युद्ध की, पाकिस्तान के नजरिए की, क्योंकि शुरुआत किसने की? पाकिस्तान ने की। हालांकि हम इस युद्ध में जीते, हमें विजय प्राप्त हुई इस युद्ध में, वो एक अलग बात है, लेकिन इस फेज में हमें ये युद्ध भी झेलना पड़ा था। ठीक है, सबको पता है कारगिल वॉर। इसके बाद और क्या चल रहा है?
हम ये देखेंगे कि 2000 के बाद से आतंकवाद पूरे विश्व के सामने एक बड़ी चुनौती बनके उभर रहा था और इस आतंकवाद की बड़ी मार झेलनी पड़ी यहाँ पे अमेरिका को। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला होता है, ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण चुनौती बना आतंकवाद इस दौर में। और 11 सितंबर 2001 को आतंकवादी हमला हुआ अमेरिका में। ये जब अमेरिका में आतंकवादी हमला हुआ ना, तो ये आतंकवाद का मुद्दा अपने आप में बहुत बड़ा मुद्दा बन गया। आतंकवाद नया नहीं था, इस बात को ध्यान रखना। आतंकवादी हमले पहले भी हो रहे थे। भारत ने पहले ही आतंकवाद के ऊपर विश्व से कार्यवाही करने की बात करता रहा है उन्नीस सौ छियानवे से ही। सीसीआईटी इसको बोलते हैं, ध्यान रखना, सीसीआईटी, सीसीआईटी इसको बोलते हैं comprehensive convention against international terrorism, Hindi में बोलेंगे अंतरराष्ट्रीय आतंकवाद के विरुद्ध व्यापक अभिसमय। भारत उन्नीस सौ छियानवे से ही सीसीआईटी के लिए प्रयास कर रहा था और अंतरराष्ट्रीय समुदाय को बार-बार बोल रहा था कि भाई आतंकवाद किसी एक देश की चुनौती नहीं है, आतंकवाद विश्व की सबसे बड़ी चुनौतियों में से एक है। लेकिन किसी के कानों पे जू नहीं रेंग रही थी। लेकिन जब 2001 में, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण था, 2001 में जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला हुआ, अमेरिका पे हमला हुआ, तब आतंकवाद को एक बड़ी वैश्विक चुनौती के तौर पे पूरे विश्व ने स्वीकार किया। यानी इस दौरान एक समस्या पूरे विश्व जिसका सामना कर रहा था वो आतंकवाद बनी और वैश्विक राजनीति में एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन गया आतंकवाद। उसके बाद दिसंबर 2001 में भारतीय संसद पर आतंकवादी हमला होता है और भारत प्रतिरोधी कूटनीति रणनीति का सहारा लेता है, जिसके सीमित परिणाम प्राप्त हुए। इतना जाने की जरूरत नहीं है, बस इतना ध्यान रखना कि आतंकवाद इस समय लगभग प्रत्येक देश की समस्या बन चुका था, जिसको अमेरिका ने भी झेला, जिसको भारत ने भी झेला। और भारत उन्नीस सौ छियानवे से ही अंतरराष्ट्रीय आतंकवाद के विरुद्ध व्यापक अभिसमय यानी सीसीटी के लिए प्रयासरत रहा। ठीक है, यद्यपि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में मतभेद होते रहे और इसको अधिक सफलता नहीं मिली, एक व्यापक अभिसमय नहीं बन पाया इसके अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के खिलाफ। ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद हम देखते हैं 2008 में फिर से मुंबई अटैक होता है, जो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण होता है। समुद्र के रास्ते आतंकवादी आते हैं, अलग-अलग डेस्टिनेशन उन्होंने पहले ही फिक्स कर रखे थे, वहां पे बड़े स्तर पे उत्पात मचाते हैं। यानी 2008 में हमको एक बड़ा आतंकवादी हमला फिर से झेलना पड़ा। पाकिस्तान के प्रति एक अलगाव प्रदर्शित हो गया इसके बाद। यानी जब यहाँ पे पाकिस्तान की भूमिका मुख्य तौर पे दिख गई तो वैश्विक अलगाव प्रदर्शित हुआ। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य घनिष्ठ आतंकवाद विरोधी सहयोग का मार्ग प्रशस्त हुआ। पाकिस्तान के खिलाफ विश्व हुआ उस समय एक रुख देखने को मिला। भारत तो होगा ही पाकिस्तान के खिलाफ, और कहीं ना कहीं आज की डेट में जब हम भारत पाकिस्तान संबंधों में देखेंगे तो हमारे संबंध टिके हुए हैं।
वार्ता प्रतिरोध वार्ता। और अब तो हमने ये कह दिया है कि जब आप आतंकवाद पे कार्यवाही करोगे उसके बाद ही हमारे संबंध बेहतर हो पाएंगे। यदि आप आतंकवाद पे कार्यवाही नहीं करते हो तो भूल जाओ, हमसे वार्ता, हमसे संबंध, किसी भी प्रकार का संबंध नहीं। भारत की साफ शर्त है, पहले आतंकवाद पे काम करो, उसके बाद भारत के साथ संबंधों को मजबूत बनाने की दिशा में सोचो, ठीक है, ध्यान रखना। तो इस दौर में आपको काफी चुनौतियां दिख रही हैं। 1999 में युद्ध होता है, 2001 में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला होता है, उसके बाद 2001 में भारत की संसद पे आतंकवादी हमला होता है, सीसीआईटी के मुद्दे को भारत अंतरराष्ट्रीय पटल पे हमेशा से उठाने का प्रयास करता रहा है कि आतंकवाद पे एक व्यापक अभिसमय बने। इसके साथ ही 2008 में जब मुंबई अटैक होता है तो भारत के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर एक प्रेशर क्रिएट होता है विश्व का, ध्यान रखना। और साथ ही दो बड़े देश, एक विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र यानी अमेरिका और एक विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र यानी भारत, दोनों देश नजदीक आते हैं आतंकवाद के मुद्दे पे। वैसे तो बहुत सारे क्षेत्रों में हम आगे बढ़ रहे थे, अमेरिका के साथ हमारे संबंध प्रगाढ़ हो रहे हैं इस दौर में, लेकिन आतंकवाद को चूंकि अमेरिका ने भी झेला है, भारत ने भी झेला उसी दौरान, तो दोनों के संबंध आतंकवाद विरोधी रणनीति के मुद्दे पे काफी मजबूत होते हैं, ध्यान रखिएगा। इसके साथ ही और क्या चल रहा था विश्व में, डब्ल्यूटीओ वार्ताएं चल रही थी, दोहा विकास दौर। ये डब्ल्यूटीओ वार्ता हम अलग से पढ़ेंगे, जब मैं आप लोगों को डब्ल्यूटीओ पढ़ाऊंगी ना, बस इतना ध्यान रखना, इस डब्ल्यूटीओ में कुछ इश्यूज थे जो विकासशील राष्ट्रों के अगेंस्ट माने जा सकते हैं, जैसे कृषि सब्सिडी का मुद्दा है। विकसित राष्ट्र कहते हैं आप किसानों को सब्सिडी मत दो, कृषि सब्सिडी या अनाज सब्सिडी जो हम देते हैं, हम कहते हैं कि भाई हम विकासशील राष्ट्र हैं, हमारी हमारी प्राथमिकताएं हैं, हम इसे बंद नहीं कर सकते। तो डब्ल्यूटीओ के स्तर पे बहुत सारी वार्ताएं विफल होती रहती हैं इन मुद्दों पे। ये मुद्दे क्या है हम डब्ल्यूटीओ में पढ़ेंगे, लेकिन मोटे तौर पे ये ध्यान रखना है कि इस समय तक भारत का प्रभाव काफी बड़े स्तर तक बढ़ चुका था। 2008 में डब्ल्यूटीओ की एक वार्ता होती है, उसमें जब किसानों की सब्सिडी का मुद्दा उठता है तो भारत के जो प्रतिनिधि उसमें बैठे होते हैं वो उठ के आ जाते हैं, डब्ल्यूटीओ वार्ता विफल ही हो जाती है, ध्यान रखना। तो डब्ल्यूटीओ वार्ता चल रही थी, भारत ने विकासशील राष्ट्रों की चिंताओं का नेतृत्व किया, भारत जो भी विकासशील देशों की चिंता थी उनके नेतृत्व करने का काम कर रहा था। और 2001 की दोहा घोषणा उन मूल्यों का प्रमाण है जो भारत अभी भी अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में बनाए हुए हैं। ये दोहा वार्ता क्या है ये हम डिटेल से अलग से पढ़ेंगे, यहाँ पे बस आपको एक मोटा मोटा हम पढ़ रहे हैं। ये जब मैं डब्ल्यूटीओ आपको बताऊंगी ना, पूरा बताऊंगी।
डब्ल्यूटीओ वैसे भी आपको अंतर्राष्ट्रीय संगठन में एक अलग टॉपिक ही है, पूरा विकास कैसे हुआ, दोहा वार्ता क्या है, विकसित देशों के मुद्दे क्या हैं, विकासशील देशों के मुद्दे क्या हैं, किन बातों के आधार पे दोनों धड़ों में क्लैशेस होते हैं, उनका समाधान कैसे निकाला जा सकता है, ये सारा का सारा हम डब्ल्यूटीओ में पढ़ेंगे। इसके अलावा और क्या हो रहा था इस दौर में, जलवायु परिवर्तन एक बहुत बड़ी समस्या के तौर पे उभर के सामने आने लगा था। आने तो उन्नीस सौ बानवे के बाद से ही लगा था, लेकिन विशेष दौर हम देखेंगे कि दो हज़ार के बाद से इस पे विशेष फोकस किया जाने लगा और राष्ट्रीय हितों को देखते हुए जलवायु वार्ताओं में भारत अपनी भूमिका निभाने का प्रयास किया, निष्पक्षता और उत्तरदायित्व के सिद्धांतों से संकोच नहीं किया। भारत ने यह कहा कि जहां पे हमारा उत्तरदायित्व है जलवायु परिवर्तन को कम करने में अपनी भूमिका निभाने में, हम वहां पे अपना उत्तरदायित्व निभाएंगे, ध्यान रखिएगा। लेकिन ये उत्तरदायित्व निष्पक्षता के आधार पे होना चाहिए। ये नहीं है कि आप विकसित राष्ट्र हैं, आप भी तीन परसेंट कटौती करेंगे और एक गरीब राष्ट्र वो भी तीन परसेंट कटौती करे, जबकि विश्व पर्यावरण संकट में हम ये कहें कि जो ग्रीन हाउस उत्सर्जन में उसमें आपका योगदान है तीस परसेंट और इस देश का योगदान है पांच परसेंट, और आप भी उतना ही कम करो जितना ये करेंगे। तो इन आधारों पे भारत के कुछ विवाद भी रहे हैं, भारत और साथ ही विकासशील राष्ट्रों के कुछ विवाद भी रहे हैं कि भाई जलवायु परिवर्तन पे भी यदि कार्यवाही करनी है तो वो निष्पक्षता के साथ होनी चाहिए, विकसित देशों के अलग टारगेट होने चाहिए क्योंकि वो तो अपना विकास कर चुके हैं। जो ये ओजोन वो हो रहा है या फिर पर्यावरण दूषित हो रहा है, इसमें सबसे बड़ी भूमिका किसकी है? विकसित राष्ट्रों की है। तो ऐसे में जिम्मेदारी ज्यादा किसकी है? विकसित राष्ट्रों की है। तो हम समानता का सिद्धांत कैसे लागू कर सकते हैं कि विकसित राष्ट्र भी उतना ही करे और विकासशील भी उतना ही करे? ध्यान रखना, इन सारे मुद्दों पे भारत एक बड़े नेतृत्वकर्ता के रूप में उभर रहा था, ठीक है। इसके साथ ही और क्या हो रहा था, समान सोच वाले राष्ट्रों को लेके भारत आगे बढ़ रहा था। समान सोच वाले राष्ट्रों का मतलब क्या है, बेसिक के तौर पे हम बोल सकते हैं इसको, इस तरीके से तोड़ सकते हैं, Brazil, South America, India, China. Basic जैसे गठबंधन बन रहे थे, यानी जो उभरती हुई विश्व की अर्थव्यवस्थाएं हैं वो एक साथ आके काम करें, एक साथ आके वो इस इस जो देशों या इन इनकी समस्याएं हैं उनके समाधान का प्रयास करें, विश्व पटल पे विश्व संगठनों में मुद्दों को उठाएं मिलजुट मिलके। तो इस तरीके के संगठनों से भारत ने परहेज नहीं किया। हमको जी बेसिक जैसे संगठन बनते नजर आते हैं। इसके साथ ही दो हज़ार आठ में वैश्विक आर्थिक संकट आता है। इस वैश्विक आर्थिक संकट में भी भारत जी ट्वेंटी जैसे माध्यमों के द्वारा वैश्विक वार्ताओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कुल मिला के हम ये कह सकते हैं, चाहे आतंकवाद का मुद्दा है, चाहे जलवायु परिवर्तन का मुद्दा है, चाहे डब्ल्यूटीओ में विकासशील देशों के नेतृत्व करने का मुद्दा है, इसके साथ ही चाहे समान आर्थिक पृष्ठभूमि वाले देशों के साथ गठबंधन बना के आगे बढ़ने का मुद्दा है, और चाहे आर्थिक संकट में जी ट्वेंटी के माध्यम से वैश्विक वार्ताओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का मुद्दा है। इन सब आधारों पे हम ये कह सकते हैं कि भारत एक बेहतरीन स्थिति में आ चुका था और विश्व की कोई भी वार्ता भारत के बिना पॉसिबल ही नहीं थी। भारत की अर्थव्यवस्था, भारत की जनसंख्या, भारत का क्षेत्रफल और भारत का ओवरऑल जो एक विचारधारा रही है या भारत के जो सिद्धांत रहे हैं Foreign Policy के, विश्व भारत को इग्नोर नहीं कर सकता था अब। ठीक है, यानी आर्थिक संकट में भारत उतनी बुरी तरीके से प्रभावित नहीं हुआ था जितनी बुरी तरीके से यूरोपियन कंट्रीज या अमेरिका जैसे देश प्रभावित हुए थे। भारत को बहुत बड़े स्तर पे इस संकट को नहीं झेलना पड़ा, लेकिन भारत ने वैश्विक वार्ताओं में एक महत्वपूर्ण प्रतिनिधि के तौर पे अपनी भूमिका निभाई। इसके साथ ही जी फोर जैसे संगठन उभरते हैं। जी फोर क्या है, ध्यान रखना, ये जी फोर चार देशों का एक संगठन है जो संयुक्त राष्ट्र सुधारों की एक मुहिम चला रहा है कि संयुक्त राष्ट्र में सुधार होने चाहिए और चार देशों को संयुक्त राष्ट्र में शामिल करना चाहिए। ये चार देश कौन से हैं? दक्षिण अमेरिका से, दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप से आ जाएगा आपका ब्राजील और यहां से आ जाएगा आपका इंडिया, साउथ अफ्रीका महाद्वीप से आ जाएगा आपका दक्षिण अफ्रीका और एक आपका आ जाएगा, क्या कहते हैं इसको, जापान। ठीक है, ध्यान रखना। इसके साथ ही जी फोर के माध्यम से भारत प्रयास कर रहा था ताकि संयुक्त राष्ट्र में सुधारों की मुहिम को आगे बढ़ाया जाए और ये सुधार आज भी बखूबी जारी है। इसके साथ और क्या कर रहा था, ब्रिक्स जैसे संगठन बन रहे थे। ब्रिक्स जैसे संगठन के माध्यम से भारत बहुपक्षीय प्रयासों के द्वारा वैश्विक व्यवस्था को पुनः आकार देने की अपनी इच्छा व्यक्त कर रहा था। ब्रिक्स, ब्रिक्स का मतलब क्या है? Brazil, Russia, India, China, South Africa, ये पांच देश इस ब्रिक्स में हैं। इस ब्रिक्स के माध्यम से जो वैश्विक आर्थिक संस्थाओं में पश्चिमी देशों का जो प्रभाव है उस प्रभाव को कम करना, ब्रिक्स के माध्यम से अपने अलग संगठन बनाना, अपने आर्थिक संगठन बनाना, जो हम देखते हैं, है ना, एशियाई बैंक से लेके ए आई आई बी इत्यादि जो संस्थान बने, उनका प्रयास भी तो यहीं से शुरू हुआ। यानी वैश्विक जो व्यवस्था थी उसको पुनः आकार देने का प्रयास करता है। यानी जी फोर के माध्यम से, ब्रिक्स के माध्यम से, बेसिक के माध्यम से, है ना, और इस तरीके से जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन में भी भारत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा था। कुल मिला के भारत इस दौरान अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग माध्यमों से काम करने का प्रयास करता दिखता है। इसके बाद मैं यहाँ पे आऊंगी 2014 से, और याद रखना इसके बाद एक-एक सदी का पॉइंट नोट करवाऊंगी, टेंशन मत लो, सारी चीजें एकदम क्रक्स मोड में आपके पास होंगी। एक बार समझ बननी जरूरी है दोस्तों, याद रखना। हम कई बार सोचते हैं।
कि दस दिन में आईआर खत्म हो जाए, कर लोगे? यहां कितना रहेगा, एग्जाम हॉल में क्या लिख के आओगे? जब आपकी समझ बन जाती है ना मुद्दों पे, फिर आपको सोचने की जरूरत नहीं पड़ती, तब आप फिर इधर उधर से जोड़ तोड़ के सारे विषयों को लिखने में सक्षम हो जाते हो। और मेरा उद्देश्य ही है कि आपकी सोच को, आपको सोचना सिखाना, ठीक है, आपके क्रिस्टल क्लियर करना आपके कंसेप्ट्स को। तो इसलिए थोड़ा समय तो लगेगा अगर बुनियादी तौर पे पढ़ना है तो। फटाफट मेरा क्या जाएगा, मैं तो बीस दिन में निपटवा दूंगी, फिर आप ही निपट जाओगे, <laughs> ध्यान रखना। इसलिए बुनियादी तौर पे पढ़ते हुए चलना है। यहाँ तक आप लोगों को मैं एक बार फिर से बता देती हूँ, न्यू ईरा, इसमें हम देखते हैं अमेरिका के साथ हमारे संबंध मजबूत होते हैं। 2000 में अमेरिका के राष्ट्रपति की भारत यात्रा, पाँच में सिविल न्यूक्लियर डील, उसके बाद हम देखते हैं ये तो 1999 की घटना है, कारगिल वॉर, जिसका विश्व में विरोध हुआ। इसके साथ ही आतंकवाद एक बहुत बड़ा मुद्दा बन जाता है, भारत उसको झेलता है, अमेरिका उसको झेलता है, सीसीआईटी कन्वेंशन पे बात होती है। इसके साथ ही डब्ल्यूटीओ की दोहा वार्ता में भारत विकासशील देशों का नेतृत्व करता है। इसके साथ ही जलवायु वार्ताएं बड़े केंद्र में आ जाती हैं, बेसिक के माध्यम से काम कर रहे हैं, जी फोर, ब्रिक्स और आर्थिक संकट के दौरान भारत अपनी भूमिका निभा रहा है। कुल मिला के हमने देखा ये 2000 से लेके लगभग 2000 का काल था। इस काल में ये सारी समस्याएं वैश्विक समस्याएं थी। तो मुझे ये बताओ, इन वैश्विक समस्याओं ने भारत की Foreign Policy को चेंज किया कि नहीं किया? चाहे आतंकवाद का मुद्दा है, चाहे जलवायु परिवर्तन का मुद्दा है, चाहे संयुक्त राष्ट्र में सुधार का मुद्दा है, चाहे डब्ल्यूटीओ की दोहा वार्ताओं का मुद्दा है, है ना। तो भारत की Foreign Policy इन सारी घटनाओं से प्रभावित होगी कि नहीं होगी? होगी, हुई, है ना। तो ध्यान रखना किस तरीके से बाह्य तत्व अंतर आ, हमारी Foreign Policy को प्रभावित करते रहते हैं। इसके साथ ही अब बात कर लेते हैं 2014 से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में विदेश नीति निर्माण को आकार प्रदान जारी रखना शुरू हुआ है। और 2014 के बाद से क्या क्या हुआ इसको मैं अलग से जब हम पॉइंट नोट करेंगे वो बताओगे। 2014 के बाद से समझना मुश्किल नहीं है। 2014 में कुछ नया तो आया नहीं, निरंतरता के साथ थोड़ा बहुत परिवर्तन हमको देखने को मिलेगा कि भाई हमारे विदेश नीति के बेसिक सिद्धांत वही हैं जो पहले थे। साथ ही अमेरिका के साथ और संबंध प्रगाढ़ हुए, भारत चाइना और बड़ी शक्ति के तौर पे उभर के आया है, तो चाइना हमारे लिए काफी बड़ी चुनौती है। हिंद महासागर में मोतियों की माला जो चाइना की नीति है, हम उसका प्रत्युत्तर देने का हम भी भरसक प्रयास कर रहे हैं, है ना। जब हम द्विपक्षीय संबंध पढ़ेंगे उसमें और अच्छे से पता लगेगा कि भाई चाइना की मोतियों की माला का हम कैसे प्रत्युत्तर दे रहे हैं।
क्वाड का मुद्दा है, हम क्वाड जैसे संगठन से जुड़े। दक्षिण चीन महासागर में भारत के महत्व को अमेरिका ने पहचाना। साफ तौर पे अमेरिका की तरफ से स्टेटमेंट आता है कि भारत इस क्षेत्र में एक बहुत बड़ी शक्ति के तौर पे कायम है, है ना। तो भारत के महत्व को अमेरिका पहचान रहा है। इजराइल के साथ संबंध प्रगाढ़ हो रहे हैं। हमारी सैनिक नीति विविधीकृत हो रही है। 2014 से पहले ज्यादातर हम हथियार रशिया से मंगवाते थे, लेकिन 2014 के बाद से हमने अपनी जो सैनिक कूटनीति है या हम कहें हमारे जो हथियार हैं, शस्त्र हैं, वो हम अलग अलग देशों से आयात करने लगे, जिसमें फ्रांस एक बड़ा राष्ट्र है, इजराइल बड़ा राष्ट्र है, यूएसए बड़ा राष्ट्र है। हमने विविधीकृत किया। तो इस तरीके से अलग अलग चेंजेस आपको इसके बाद भी दिखेंगे। बड़े स्तर पे भारत ने कुछ उपलब्धियां हासिल की हैं 2014 के बाद से। जैसे आप देखोगे मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था 2016 में हम इसके सदस्य बने। वासेनार व्यवस्था में, ऑस्ट्रेलियाई समूह में, ये क्या है ये मैं आपको बताऊंगी। आज आपका होमवर्क इतना है, एक बार कृपया करके थोड़ा ना गूगल करने की आदत डालो। मैं तो डिटेल से पढ़ाऊंगी ही, वासेनार क्या है, ऑस्ट्रेलियाई समूह क्या है, मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था क्या है, जब हम पढ़ेंगे भारत और अमेरिका के साथ संबंध, क्योंकि कहीं ना कहीं अमेरिका का बहुत बड़ा रोल है इन सब संगठनों में भारत की मौजूदगी के पीछे। ठीक है, तो ध्यान रखना, गूगल करके कृपया करके देखना। नहीं समझ में आए तो मैं तो पढ़ाऊंगी ही, लेकिन बस इतना याद रखो, ये हथियारों के निर्यात आयात से संबंधित अलग अलग संधियां हैं, अलग अलग इनके प्रोटोकॉल्स हैं, अलग अलग इनकी व्यवस्थाएं हैं, इनकी सदस्यता मिल गई भारत को, ये बड़ी उपलब्धि थी। हालांकि अभी भी जो एनएसजी है उसकी सदस्यता भारत को नहीं मिली है, वो एक अलग मुद्दा है, वो मिल जाएगी। इस चरण की उपलब्धियां हम देखेंगे क्या क्या उपलब्धियां हैं। यहां तक किसी भी बच्चे को किसी भी प्रकार की दिक्कत, अच्छा मैं फिर भूल गई, आज रिकॉर्डेड है, ध्यान रखना ये आज रिकॉर्डेड सेशन है, मंडे से हम लाइव आ जाएंगे। मेरी थोड़ी व्यस्तता थी तो इसलिए मैंने सोचा कि क्लास नहीं छूटनी चाहिए, एक रिदम नहीं छूटना चाहिए, कम से कम आपको जो क्लास है वो मिले, रिकॉर्डेड फॉर्म में मिले भले ही, है ना। और सिंसियर स्टूडेंट तो आप हो ही, है ना, अच्छे से पढ़ने वाले बच्चे हो, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा बहुत अच्छे से कंप्लीट हुआ, एक एक मुद्दे को हमने देखा और हमने ये देखा कि कैसे इस दौरान भारत की भूमिका बढ़ रही है, भारत अलग अलग संगठनों के माध्यम से अपनी भूमिका का बेहतर तरीके से निर्वहन कर रहा है, भारत यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल में सुधार के लिए एक मुहिम चला रहा है और जो जी फोर कंट्रीज के साथ मिलके जो यूएन की स्थायी सदस्यता प्राप्त करने का प्रयास कर रहा है। और आप देखोगे ना, हमारे जिन भी देशों के साथ द्विपक्षीय संबंध बनते हैं उनमें एक सबसे बड़ा मुद्दा होता है कि आप हमें यूएन की स्थायी सदस्यता का समर्थन करते हो हमारी? तो जी हाँ करते हैं, तो और संबंध बेहतर होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। अब एक बार ये देख लेते हैं, इस चरण की ना कुछ उपलब्धियां देखनी पड़ेंगी हमें, विशेषकर 2000 से लेके और 2010 तक की बात हो रही है, या 14 तक मान लो। क्या क्या चुनौतियां, सॉरी क्या क्या हमारी उपलब्धियां हैं। देखो, आर्थिक विकास जोरों पे है, हमारा आर्थिक विकास बढ़ रहा है, विश्व भारत विश्व की उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं में स्थान प्राप्त कर रही है, बड़ी इकोनॉमी हुई हमारी, बड़े स्तर पे आर्थिक विकास हुआ, आर्थिक वृद्धि हम कह सकते हैं, है ना। तो एक बड़ी इकोनॉमी के तौर पे भारत ने अपने आप को स्थापित किया 2000 से लेके 2010 के बीच तक या 14 के बीच तक। परमाणु क्षमता को मान्यता मिल गई हमारी। भाई जिस परमाणु शक्ति संपन्नता का उन्नीस सौ अट्ठानवे में देश विरोध कर रहे थे, इस विरोध को देशों ने खत्म कर दिया और इस परमाणु क्षमता को मान्यता हमें तभी मिल गई जब हमारी 2008 में न्यूक्लियर डील होती है यूएसए के साथ, तो हमको परमाणु मान्यता मिल गई, परमाणु क्षमता की मान्यता मिल गई। और ना केवल यूएसए बल्कि विश्व के अलग अलग देश बाद में हमारे साथ संधियां करते हैं, परमाणु संधियां करते हैं, विश्व के बड़े बड़े देश संधियां करते हैं। वो इसीलिए करते हैं क्योंकि भारत को परमाणु शक्ति संपन्न होने की मान्यता मिल गई थी, है ना। और क्या उपलब्धि थी, हमारे मुख्य संबंध अमेरिका से बने। इस दौरान अमेरिका हमारा एक प्रमुख भागीदार बन गया था, चाहे वो आतंकवाद का मुद्दा है, चाहे वो परमाणु इसका न्यूक्लियर संधि का मुद्दा है, और अलग अलग मुद्दों पे हमारे अमेरिका के साथ सहयोग बढ़े। अब कहोगे मैम कैसे बढ़े, तो जब हम भारत अमेरिका संबंध पढ़ेंगे तो डिटेल से पढ़ेंगे, उसमें भी पृष्ठभूमि मैं पढ़ाऊंगी कैसे पृष्ठभूमि विकसित हुई है। करंट का तो रोल है ही, लेकिन बेस तो समझना पड़ेगा ना भाई। कई बच्चे ना गड़बड़ कर देते हैं, सोचते हैं हाँ भारत संबंध रट के चले गए हो गया। वो लिख भी बेहतर तब पाओगे जब आपको पृष्ठभूमि का ज्ञान हो। बिल्डिंग खड़ी कर दो, नीचे नींव बनाई नहीं, ढर ढरा के गिर जाएगी, ठीक है। तो इसलिए नींव मजबूत करना बहुत जरूरी हो। अमेरिका के साथ संबंध विकसित हुए, रशिया के साथ भी हमारी देखो समन्वयता देखो, यूएस और रशिया, भाई यूएसएसआर भले ही खत्म हो गया लेकिन रूस एक बड़ी शक्ति के तौर पे तो उभरा। अब हम हमारे इसके साथ भी बेहतर संबंध है और हमारे इसके साथ भी बेहतर संबंध है। ये है भारत की फॉरेन पॉलिसी की समन्वयता। जब मैं विषय अभी सिद्धांत बताऊंगी ना हमारी विदेश नीति को, तो बताऊंगी गत्यात्मकता कैसे हमारी फॉरेन पॉलिसी का एक सिद्धांत है, समन्वयता कैसे सिद्धांत है। तो ये समन्वय हमने स्थापित किया। एक तरफ हमारे रशिया से बेहतर संबंध हो रहे हैं, दूसरी तरफ यूएसए से बेहतर संबंध हो रहे हैं। जापान एक बड़ी शक्ति के तौर पे उभरा भारत के साथ, यहाँ से संबंधों की एक नई दिशा शुरू होती है जापान के साथ, और आज हमारा ये बहुत महत्वपूर्ण मित्र है। इसके साथ ही दक्षिण पूर्व एशिया के साथ हमारे संबंध बेहतर बनने शुरू होते हैं। आसियान के साथ हम हम अपने संबंधों को मजबूत करते हैं। पूर्व की ओर देखो नीति को हम अपनी विदेश नीति की एक पॉलिसी के तौर पे स्थापित करते हैं 1990 के दशक में, है ना। तो दक्षिण पूर्व एशिया के साथ संबंध बेहतर हो रहे हैं, ठीक है। और क्या हो रहा है, चाइना के साथ संबंधों का प्रबंधन हम यहाँ पे बेहतर तरीके से कर पा रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, हमने कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर के प्रयास किए, हमने चाइना के साथ जो एलएसी है, शांति और स्थिरता की बात करते हैं हम यहाँ पे चाइना के साथ, यानी चाइना के साथ विवाद है हमारा, सीमा विवाद है जो आज भी है, लेकिन उसके बावजूद हमने इस दौर में चाइना के साथ संबंधों में सुधार करने के प्रयास किए और मिलजुल के आर्थिक विकास की गति को आगे बढ़ाने के प्रयास किए। यानी चाइना के साथ संबंधों में सुधार हो रहा है। और क्या हो रहा है, प्रौद्योगिकी व्यवस्था में अलगाव की समाप्ति, जैसे 2014 में हम देखते हैं, चाहे एमटीसीआर है, वासेनर व्यवस्था है, ऑस्ट्रेलिया समूह है, इन सब की सदस्यता हमको मिल जाती है। ये भी एक उपलब्धि है पूरे के पूरे अंतर्राष्ट्रीय इस दौर के संबंधों की। इसके साथ ही वैश्विक व्यवस्था में हम बहुपक्षीयता और बहुध्रुवीयता को आगे बढ़ाने, राष्ट्रीय हितों को आगे बढ़ाने के लिए हम बहुपक्षीयता और बहुध्रुवीयता की ओर आगे बढ़ते हैं। जैसे बेसिक है, ब्रिक्स है, इब्सा है। इसको आप समझोगे मैम बहुध्रुवीयता मतलब क्या? देखो, जब शीत युद्ध था तो विश्व के दो ध्रुव थे, यूएसए, यूएसएसआर। जब शीत युद्ध समाप्त हुआ, यूएसएसआर का विघटन हुआ, तो विश्व का एक ध्रुव हो गया अमेरिका, सब कुछ अमेरिका है। लेकिन धीरे धीरे अन्य इकोनॉमी भी ग्रोथ करेंगे, अन्य राष्ट्र भी ग्रोथ करेंगे, तो ऐसे में विश्व का एक ध्रुव नहीं रह जाएगा, बल्कि विश्व बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था में बदल जाएगा। यानी विश्व के बहुत सारे ध्रुव हैं और इन बहुध्रुवीय विश्व को हम कैसे सक्सेसफुल बनाएंगे? जब हम अलग-अलग संगठनों को मजबूत बना के एक एकजुट होने का प्रयास करेंगे, आर्थिक विकास करने का प्रयास करेंगे, तो कहीं ना कहीं इस दौर में हमें बहुध्रुवीयता की ओर जाने का संकेत मिलता है। बेसिक के माध्यम से काम कर रहे हैं, ब्रिक्स एक महत्वपूर्ण संगठन उभरा है विश्व के पटल पे। इसके साथ ही इब्सा, इब्सा में इंडिया, साउथ अफ्रीका और ब्राजील, ये तीन देश हैं। तो अलग-अलग जो विश्व की उभरती अर्थव्यवस्थाएं थी वो अलग-अलग संगठनों के माध्यम से एकजुट होने का प्रयास कर रही हैं, विकास को प्राप्त करने का प्रयास कर रही हैं, तो कहीं ना कहीं विश्व बहुध्रुवीयता की ओर जाता हुआ प्रतीत होता है। ठीक है, तो ये भारत की उपलब्धियां दिख रही हैं यहाँ पे, पूरे विश्व की उपलब्धियां नहीं है यहाँ पे, भारत की उपलब्धियां देखने को मिली है ना। तो एक बार आपको अगर नोट करना है तो आप एक बार नोट कर लो, या पता है क्या किया करो, नोट करने से बेहतर है ना स्क्रीनशॉट ले लिया करो। मैं एक मिनट के लिए हट जाऊंगी, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लोगे ना, बाद में वो स्क्रीनशॉट आपके पास रहेगा, फटाफट नोट कर लेना क्लास के दस मिनट के बाद। बढ़िया आइडिया आया है ना, है ना, कभी कभी आ जाता है, ध्यान रखना, स्क्रीनशॉट ले लो इसका एक बार फटाफट। और ये मैं क्या करूंगी ना, हर एक स्लाइड से हट जाया करूंगी, ताकि आप हर एक स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले लें। क्लास के जस्ट पांच मिनट दस मिनट के अंदर सब कुछ शॉर्ट में ही तो नोट करना है आपको, है ना, ध्यान रखना। तो ले लिया होगा मेरे हिसाब से आपने स्क्रीनशॉट, एक सेकंड में लिया जाता है। ये हो गई भाई हमारी आर्थिक विकास हो रहा है, परमाणु क्षमता, क्षमता संपन्नता की मान्यता हमको मिल रही है, अमेरिका, जापान, रूस, दक्षिण पूर्व एशिया से बेहतर संबंध हो रहे हैं, चाइना से बेहतर सुधार हो रहा है संबंधों में, हम अलग अलग संगठनों के जो प्रौद्योगिकी व्यवस्था के जो संगठन हैं, अलग अलग संधियां हैं, उनके सदस्य बन रहे हैं। इसके साथ ही बहुध्रुवीयता की ओर आगे बढ़ रहे हैं। और इस बहुध्रुवीयता में भारत के संदर्भ में ये उपलब्धि क्यों है, सोचना एक बार, क्योंकि इस बहुध्रुवीयता में भारत एक प्रमुख केंद्र बिंदु के तौर पे उभरा। चाहे बेसिक है इसमें भी भारत है, चाहे ब्रिक्स है इसमें भी भारत है, चाहे इब्सा है इसमें भी भारत है। यानी भारत एक महत्वपूर्ण नेतृत्व के तौर पे उभर रहा है, बहुध्रुवीयता के एक केंद्र के तौर पे भारत हमें उभरता हुआ दिखेगा। ठीक है, आगे क्या होगा, आगे आपको ध्यान रखना है कि हमने देखी उपलब्धियां तो हैं, लेकिन कुछ चुनौतियां भी हैं भारत के समक्ष। ये चुनौतियां भी समझनी जरूरी हैं। जैसे सबसे बड़ी चुनौती है ये जनसांख्यिकी लाभांश का उपयोग करने के लिए राष्ट्र के आर्थिक विकास दर को बनाए रखना। ये जनसांख्यिकी लाभांश आपको पता है पंद्रह से पैंतीस वर्ष की आयु वर्ग का ज्यादा होना भारत, मतलब जनसंख्या के रेशियो में, ये वो जनसंख्या होती है जो प्रोडक्टिव होती है, है ना, जो कमाती है। वृद्धों की संख्या कम होना जो कि निर्भर होते हैं दूसरे पे। तो ऐसे में इस जनसांख्यिकी लाभांश तो भारत के पास है, भारत आज विश्व की सबसे बड़ी जनसंख्या बन गया और जनसांख्यिकी लाभांश भी भारत के पास ठीक ठाक है, लेकिन इस जनसांख्यिकी लाभांश का प्रयोग बेहतर तरीके से कैसे किया जाए, ये भी तो एक बड़ी चुनौती है ना, वह आंतरिक तौर पे भी बाह्य तौर पे भी। भैया आज आपको गली नुक्कड़ पे ताश खेलते हुए लोग मिल जाएंगे, जनसांख्यिकी लाभांश तो है लेकिन जनसांख्यिकी लाभांश अपनी जवानी ताश खेलने में व्यतीत कर रहा है। आपको छोटे छोटे मुद्दों पे पत्थर उठा के उठाते हुए लोग मिल जाएंगे, आग जलाते हुए, घर जलाते हुए लोग मिल जाएंगे, जातीय मुद्दों पे हिंसा भड़काते हुए लोग मिल जाएंगे, धार्मिक मुद्दों पे हिंसा भड़काते हुए लोग मिल जाएंगे। क्यों? क्योंकि वेले हैं, निठल्ले हैं, काम नहीं है, स्किल नहीं है, साक्षरता नहीं है। तो ऐसे में ये जनसांख्यिकी, ध्यान रखना, जनसांख्यिकी लाभांश एक बहुत बड़ी उपलब्धि भी हो सकती है किसी राष्ट्र के लिए, यदि बेहतर तरीके से उसे एजुकेट किया जाए, उसे बेहतर स्किल दिया जाए, वो देश के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि हो सकती है। लेकिन यही जनसांख्यिकी लाभांश देश के समक्ष एक बहुत बड़ी चुनौती भी हो सकती है।
और यदि इस जनसांख्यिकी लाभांश को बेहतर तरीके से यूटिलाइज नहीं किया गया तो कहीं ना कहीं फिर बेड़ा गर्क है, ये मान लो, है ना। बाकी कितना जनसांख्यिकी लाभांश स्किल है और अपने अपने काम में लगा हुआ है, वो आप इधर उधर की घटनाएं देख, मतलब एक छोटा सा मुद्दा आता है, भावनाएं इतनी जल्दी आहत होती हैं किसी व्यक्ति की। फिल्म में का एक सीन आ गया, भावनाएं आहत हो गई, भाई हम तो जो है ना विरोध करेंगे, हम तो जो है पत्थर फेंकेंगे, हम तो सिनेमा हॉल जलाएंगे। ये एक छोटा सा एग्जाम्पल है। क्यों जला रहे हैं? क्योंकि वेले बैठे हैं, ठाले हैं। यदि उनके पास काम हो, धंधा हो, तो वो अपना काम धंधा करेंगे। किसी भी काम धंधे वाले व्यक्ति को सुना है क्या कि वो आंदोलनों में लाठी उठा के घूम रहा है? मुश्किल होता है ढूंढना। तो ऐसे में जनसांख्यिकी लाभांश को आर्थिक विकास की मुख्य धारा से जोड़ना भारत के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है, जिसका शीघ्र समाधान करने की जरूरत है। ठीक है, साथ ही ऊर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करना बहुत जरूरी है। ऊर्जा संकट भारत के सामने है, इस ऊर्जा सुरक्षा को सुनिश्चित करना है। संविधान के ढांचे में राष्ट्र की आंतरिक सुरक्षा समाधान, आंतरिक सुरक्षा हमारे समक्ष बहुत बड़ी है। जैसे आप देखोगे कि नक्सलवाद है, पूर्वोत्तर की अपनी समस्याएं हैं, हालांकि नक्सलवाद भी कम हुआ है, एक रिपोर्ट आई है अभी, पूर्वोत्तर में भी जो अलगाववादी आंदोलन है वो भी कम हो रहे हैं, लेकिन फिर भी आंतरिक चुनौतियां तो हैं। धार्मिक संघर्ष है, सांप्रदायिक संघर्ष और धार्मिक संघर्ष तो एक ही होता है, जातीय संघर्ष है, है ना, भाषा के आधार पे लड़ रहे हैं, तो आंतरिक चुनौतियां भी बहुत सारी हैं आंतरिक सुरक्षा के समक्ष, तो ये भी एक चुनौती है। पड़ोसी राष्ट्रों के साथ संबंधों को सुदृढ़ बनाना भी एक बड़ी चुनौती है। क्यों? क्यों? आपको दिख रहा होगा सार्क दिख रहा है, सार्क बहुत ज्यादा सफल नहीं हो पाया। कहीं ना कहीं मैंने आपको एक दिन और बताया था कि जितने भी दक्षिण एशियाई राष्ट्र हैं वो भारत को बहुत पॉजिटिवली नहीं देखते हैं। भारत का क्षेत्रफल, भारत की अर्थव्यवस्था के आधार पे उनको लगता है कि आर्थिक साम्राज्यवाद ना कर दे भारत, है ना। और इसीलिए आप देखोगे सार्क की विफलता। साप्टा तो हो गया, प्रिफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट तो हो गया, लेकिन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नहीं हो पाया। दूसरी तरफ आप यू यू जैसे संगठनों को देखो, यूरोपियन यूनियन जैसे संगठनों को, बड़े स्तर पे फ्री ट्रेड हो रहा है, बड़े स्तर पे राष्ट्र सहयोग के रास्ते अपने अपने विकास को आगे बढ़ा रहे हैं, लेकिन ये जो अविश्वास की समस्या है ये भी एक चुनौती है भारत के लिए। और दूसरी चुनौती पता है क्या है? ये अविश्वास को चाइना ने और बढ़ा दिया। चाहे आप श्रीलंका मुद्दा ले लो, अभी तो फिर भी श्रीलंका जब बेड़ा ही गर्क हो गया, जब बिल्कुल ही अर्थव्यवस्था चौपट हो गई, राजनीतिक तौर पे अस्थिरता आ गई, तो भले ही भारत ने बड़े स्तर पे सहायता की और करता है भारत, लेकिन जितने भी आप चाहे बांग्लादेश में चाइना की योजना है, श्रीलंका में है, मालदीव्स में है, पाकिस्तान में है, तो इन सब के नजरियों से जो चाइना का इंटरफेरेंस है इन राष्ट्रों में, ये ये भी कहीं ना कहीं भारत के लिए बहुत बड़ी चुनौती है। जब हम भारत चाइना संबंध पढ़ेंगे, मोतियों की माला नीति में आप लोगों को पढ़ाऊंगी कि किस तरीके से चाइना भारत को घेरने का प्रयास कर रहा है अलग अलग राष्ट्रों में परियोजनाएं लगा के, उनको धन मुहैया करा के, जो कि बड़े ब्याज पे देता है। पैसा चाहिए? हाँ, कितना चाहिए? इतना चाहिए, ये लो, ब्याज इतना है। देश खुश होते हैं, भविष्य की सोचते नहीं है। चाइना का एक तरीके से आधिपत्य बनता जा रहा है और यदि ये राष्ट्र, ये दक्षिण एशियाई राष्ट्र चाइना के प्रभाव में आएंगे तो ये कहीं ना कहीं भारत की संप्रभुता, भारत की सुरक्षा के समक्ष एक बहुत बड़ी चुनौती है। तो भारत के समक्ष ये एक बहुत बड़ी चुनौती है। तो हमें ये देख, हमने ये देख लिया कि भाई इस काल में भारत की कुछ उपलब्धियां रही हैं, भारत के समक्ष कुछ चुनौतियां रही हैं। अब हमें ये देखना है रणनीतिक रूप से कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिन पर भारत को निरंतर ध्यान देने की आवश्यकता है, यानी हमें कुछ प्रश्नों का सॉल्यूशन करने की जरूरत है। पहला तो प्रश्न यही है कि पाकिस्तान के साथ जो विवादास्पद संबंध है उनको कैसे प्रबंधित करें, कैसे उनको, उनका प्रबंधन करके हम आगे बढ़ें। पाकिस्तान एक बहुत बड़ी समस्या है ना भारत की सुरक्षा के समक्ष भी, चाहे वो कश्मीर में आतंकवाद का प्रसार है घुसपैठ के माध्यम से, ड्रग तस्करी के माध्यम से, मानव तस्करी के माध्यम से, क्या नहीं करता है पाकिस्तान। सीमा विवाद है, तो ऐसे में पाकिस्तान के साथ अपने संबंधों को प्र-, प्रबंधित कैसे किया जाए। साथ ही चीन शक्तिशाली होता जा रहा है, शक्तिशाली हो रहा है हो जी, लेकिन चाइना भारत को भी घेरने का प्रयास कर रहा है। चाहे हिंद महासागर की सुरक्षा का मुद्दा है, चाहे सीमा सुरक्षा का मुद्दा है, चाहे सीमा विवाद है, है ना, चाहे, अ, जो आर्थिक आधार पे हमारा यदि हम देखें आयात निर्यात का रेशियो देख लो, बड़े स्तर पे व्यापार घाटा है हमारा चाइना के साथ में। ऐसे में हम भारत कैसे अनुक्रिया करें, चाइना के प्रति भारत को कैसे अनुक्रिया करनी चाहिए, वो सारी देखिए देखेंगे हम कि कैसे जब भारत चीन संबंध पढ़ेंगे ना तो डिटेल से देखेंगे कि भारत कैसे अनुक्रिया कर रहा है। चाइना भारत को घेर रहा है तो भारत भी काम कर रहा है, भारत भी अलग-अलग संगठनों का सदस्य बन रहा है, डिटेल से पढ़ेंगे। लेकिन ये मुद्दे तो हैं, प्रश्न तो हैं जिनका समाधान करने की जरूरत है। पाकिस्तान का मुद्दा है, चाइना का मुद्दा है। आने वाले वर्षों में संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ भारत के संबंधों की स्थिति कैसी होगी, यानी यूएसए के साथ हमें अपने संबंधों को प्रबंधित करना है। वैश्विक शासन जिसमें यूएनओ है, आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक है, डब्ल्यूटीओ है, इसकी संरचना को कैसे पुनः आकार दिया जाए। ये संगठन अलग-अलग आईआर का टॉपिक है, हम अलग-अलग भी पढ़ेंगे, लेकिन पहले ये समझना जरूरी है कि मोटे तौर पे इन संगठनों में जो प्रभुत्व है वो पश्चिमी राष्ट्रों का है, यानी जो इन संगठनों की नीतियां हैं वो कहीं ना कहीं पश्चिमी राष्ट्रों के हितों के अनुरूप घूमती हैं। तो ऐसे में इनकी पुनः संरचना जरूरी है कि भाई जब विश्व का प्रत्येक राष्ट्र, अच्छा स्क्रीनशॉट आपने नहीं लिया होगा भाई, भूला वाला जो है ना, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, यहां तक आपने ले लिया था स्क्रीनशॉट, ये भी ले लिया था, स्क्रीनशॉट लो फटाफट।
मुझे ना वो भूला पता नहीं कहाँ से याद आ गया। ठीक है, ले लिया होगा, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो और पीडीएफ आपको मिल जाएगा वैसे, लेकिन साथ साथ लिखते हो तो थोड़ा क्लास के 10 मिनट बाद भी टाइम दे दो। पीडीएफ आपको LALITA DAHIYA academy Telegram channel पे मिलेगा, टेलीग्राम पे टाइप करना LALITA DAHIYA अकेडमी, पीडीएफ मिल जाएगा। तो ये हमने देखा। इसके साथ साथ हाँ, ये बता रही थी मैं कि जितने भी ये संगठन है इनकी पुनः संरचना कैसे की जाए। जब अलग-अलग राष्ट्र, अलग-अलग महाद्वीपों के राष्ट्र इसमें शामिल हैं तो सभी राष्ट्रों के हितों की बात होनी चाहिए, समानता का सिद्धांत होना चाहिए जो कि नहीं है। तो ऐसे में समानता के सिद्धांत को कैसे इनमें लागू किया जाए, ये भी तो एक बड़ी चुनौती है विश्व की। यूएन में सुधार किए जाएं। भाई यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल के यदि 5 स्थायी मेंबर की यदि हम बात करें तो यूरोप से ही 2 देश आ गए, आपका इंग्लैंड आ गया, आपका रशिया आ गया, इधर आपका अमेरिका है, चाइना है। तो ऐसे में अफ्रीका कहाँ जाएगा, दक्षिण अमेरिका कहाँ जाएगा? भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, अंतरराष्ट्रीय शांति के आधारों पे अपनी विदेश नीति सदियों से निभाता आ रहा है, वर्षों से निभाता आ रहा है, तो भारत कहाँ जाएगा? तो ऐसे में यूएन में रिफॉर्म होना लाजमी सी बात है। तो ये सारी चुनौतियां हैं, मतलब ये प्रश्न है जिनका समाधान करने की जरूरत है विश्व को। साथ ही आतंकवाद का खतरा, इस आतंकवाद से खतरे के लिए निपट खतरे से निपटने के लिए विश्व को एकजुट होने की जरूरत है। अकेला देश तो आतंकवाद का सामना नहीं कर रहा है और अकेला देश आतंकवाद का मुकाबला या हम कहें कि समाधान भी नहीं कर सकता है इस समस्या का, पूरे विश्व को एकजुट होना पड़ेगा। तो ये आतंकवाद की समस्या एक बड़ा प्रश्न है विश्व के सामने। साथ ही सबसे बड़ा प्रश्न है जलवायु परिवर्तन। जब हम रहेंगे ही नहीं तो विकास किस बात का भाई? तो जलवायु परिवर्तन एक बहुत बड़ा मुद्दा है विश्व के सामने। तो ऐसे में ये ऐसे प्रश्न हैं जिसको शीघ्र समाधान करने की जरूरत है, ध्यान रखिएगा। अगली क्लास जो हमारी होगी उसमें मैं अब आपको फिर से पीछे लेके जाऊंगी, शीत युद्ध की पृष्ठभूमि बताऊंगी, शीत युद्ध काल एक बार फटाफट जाएंगे, अब पूरा रिवीजन चलेगा आपका। इसके साथ इस स्थिति में भारत की क्या कूटनीति थी, ये कूटनीति हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं लेकिन फिर भी देखेंगे। 1990 से 95 में क्या क्या चल रहा था विश्व में, और साथ ही इसमें हम देखेंगे 1990 से 95 में भारत की विदेश नीति कैसी थी, 95 से 2000 में क्या क्या चल रहा था, इसमें भारत की विदेश नीति कैसी थी, 2000 से 2010 में विदेश नीति कैसी थी, और 2014 के बाद भारत 2010 से 22 में भारत क्या क्या वैश्विक परिस्थितियां हैं और ऐसी वैश्विक परिस्थितियों में भारत की विदेश नीति क्या है। ये जब आपका कंप्लीट हो जाएगा ना, तो आपका एक तो ये वाला एरिया कंप्लीट हो जाएगा कि जो भारत की विदेश नीति को अंतरराष्ट्रीय वातावरण कैसे प्रभावित करता है, पूरा टुकड़ों में मैंने पूरा डिटेल में समझा दिया। आप टुकड़ों में आपको अलग अलग पॉइंट वाइज मटेरियल मिल जाएगा, समझ बन जाएगी। समझ बन गई है, आपको लिखा लिखाया एक सार मिल जाएगा, तो आपका ये पूरा जो पार्ट है अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, फिर हम आएंगे कहां पे, जो बच्चा शुरू से मेरी क्लास देख रहा है, हमने विदेश नीति के आंतरिक निर्धारक तत्व पढ़े, बाह्य निर्धारक तत्वों में चार चीजें थी। क्षेत्रीय वातावरण कैसे प्रभावित करता है देख लिया, बाह्य वातावरण अंतरराष्ट्रीय वातावरण कैसे प्रभावित कर रहा है वो अगले एक दो दिन में कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद अंतरराष्ट्रीय संगठन कैसे प्रभावित करते हैं और लॉबिंग कैसे प्रभावित करती है, ये चार चीजें थी बाह्य निर्धारक तत्वों में। सीधा क्वेश्चन आपके मेंस में पूछा जा सकता है, मैंने कल की क्लास में दिया भी था कि भारतीय विदेश नीति के निर्धारक तत्व कौन कौन से हैं और अर्थव्यवस्था कैसे विदेश नीति का एक महत्वपूर्ण निर्धारक तत्व है, विश्लेषण करें, है ना। तो इस तरीके से फिर बाह्य निर्धारक तत्व भी आपसे पूछा जा सकता है। तो होप आपको यहां तक अच्छे से समझ में आया होगा। यहां तक हमारा कंप्लीट हो गया है भाई, अब हम अपना शुरू से शुरू कर देंगे इसको पॉइंट वाइज। तो मेरे हिसाब से आपको सब कुछ समझ में आ रहा होगा, क्लास अच्छी लगी होगी, आईआर आसान हो रहा होगा, हो रहा है कि नहीं हो रहा है कमेंट बॉक्स में कृपया करके मैसेज जरूर करना। आईआर यदि अब समझ में आ रहा है, घटनाएं समझ में आ रही हैं, कैसे जोड़ना है तोड़ना है, कैसे वही पंचशील बार बार यूज हो रहा है, गुट निरपेक्षता के सिद्धांत बार बार यूज हो रहे हैं, भारत की Foreign Policy में कैसे शिफ्ट आ रहे हैं, कैसे कंटिन्यूटी है कुछ सिद्धांतों में, कुछ सिद्धांतों में परिवर्तन हो रहा है, है ना, उसके पीछे अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं कैसे जिम्मेदार हैं, तो ये सारी चीजें हम पढ़ रहे हैं। यदि समझ में आ रहा है कृपया करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, आपके कमेंट्स मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं। याद रखना दोस्तों, बहुत ही शानदार आप लोगों का रिस्पॉन्स आ रहा है। लिमिटेड सीट बची है भाई, बहुत सीमित सीट बची है, जिसको भी इस बैच में एडमिशन लेना है तेईस फरवरी तक ले सकता है। तेईस फरवरी के बैच के बाद ये बैच क्लोज हो जाएगा, ध्यान रखना। तो तेईस फरवरी तक आप इस बैच से जुड़ सकते हैं। फटाफट यदि एनरोल नहीं कराया है, कोर्स से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। StudyIQ की ऐप या StudyIQ की वेबसाइट पे जाके आप जुड़ सकते हैं। इसके साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया होगा, उस लिंक पे जाके आप एक कोर्स को परचेज कर सकते हैं। कोर्स को परचेज करने से पहले आपको कोड यूज करना है L D L I V E L D live. L D live code का यदि प्रयोग करोगे तो आपको ये जो कोर्स है वो अट्ठारह हजार नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। आपका फाउंडेशन बैच है, फाउंडेशन मतलब पीटी मेंस और आपका पूरा का पूरा जो प्रिपरेशन हमारी जिम्मेदारी है। बेहतरीन आंसर राइटिंग आपको करनी है, चेक हमारी टीम करेगी, मेंटोरशिप की सुविधा है। बहुत बेहतरीन ये एक बैच है जिसमें समयबद्ध तरीके से आपका कंप्लीट syllabus पूरा कराया जाएगा, ध्यान रखिएगा। और पीडीएफ के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल LALITA DAHIYA ACADEMY पे मुझे जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज दोनों इसी नाम से हैं, यहाँ पे भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। तो फटाफट जाइए, एनरोल कीजिए और यदि वीडियो लाइक नहीं किया है तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिए।
चैनल को जितना शेयर कर सकते हैं शेयर कर दीजिए, शेयर आपको ही करना है। चैनल पे यदि नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके कुछ सुझाव हैं तो अवश्य लिखें, एक सुझाव तो पक्का होगा मैम बोर्ड से हट जाया करो, उसका <laughs> एक सॉल्यूशन यही है कि मैं अब ये कहूंगी कि स्क्रीनशॉट ले लो, थोड़ा थोड़ा लिखते रहो, बीच में स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि इतना लिखने के लिए फिर हटती रहूंगी साइड में तो लगेगा भूत पढ़ा रहा है पीछे से, है ना। तो बाकी मंडे से लाइव हो जाएंगी क्लास, टेंशन नहीं लेनी है। आप अपने डाउट इकट्ठा रखना या कमेंट बॉक्स में आप लिख देना, ताकि मैं अगली क्लास में जब भी, भी मैं लाइव आऊंगी या फिर मैं लाइव ही आऊंगी अब, ठीक है, तो उसमें मैं आपको डिस्कस करा दूंगी। तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट।
हिंदी में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.